1942 को भारत छोड़ो अंदोलन चालू हुआ और 12 अगस्त 1942 को हमारे क्रपालपुर के एक सूरवीर सहीद पदमधर सिंग उसका नेतृत कर रहे थे कहां इलहाबाद में और तिरंगा लेकर हांत में आगे बढ़ रहे थे अंग्रे जो भारत छोड़ों का नारा लगाते हुए उन्हें रोकने के लिए कहा गया वो रुके नहीं कलेक्टर था वहां का डिक्सन उसने गोली चलाने का आदेश दे दिया बांकी लोग तो लेट गए लेकिन वो नहीं लेटे क्योंकि लेट जाते तो तिरंगा गिर जाता और तिरंगा ना गिरे इसलिए सहीद पदमधर से गिर गए आजीवन के लिए गिर गए और वहीं उनकी इम्रत्तु हो गई ये भारत छोड़ों अंदोलन में उनका योगदान था